हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि अभी जो छह आईपीओज आए हैं एक साथ, उनके ग्रे मार्केट के प्रीमियम के अंदर कितना बदलाव आया है। दोस्तों ग्रे मार्केट का प्रीमियम हमें जानना बहुत जरूरी हो जाता है, इससे हमें क्या है कि आसानी हो जाती है IPO में अप्लाई करने के लिए। और दोस्तों हमें मालूम चल जाता है कि ग्रे मार्केट के अंदर किस IPO की डिमांड ज़्यादा है, मतलब मार्केट में कौन सा IPO बहुत ज़्यादा डिमांडिंग है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं नायका के IPO के बारे में। तो दोस्तों कल जो मैंने नायका के IPO का ग्रे मार्केट का प्रीमियम बताया था पाँच सौ साठ रुपए पर शेयर, मतलब एक शेयर पर हमें पाँच सौ साठ रुपए फायदा बता रहा था। जो कि नायका का IPO था उसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम दो तीन दिन से लगातार गिर रहा था, पर आज की तारीख में इसका जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम है चालीस रुपए बढ़ गया है, मतलब छह सौ रुपए पर शेयर हो गया है। तो दोस्तों ये बारह शेयर का लॉट है, तो छह सौ इंटू बारह करते हैं तो लगभग बहत्तर सौ रुपए हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा बता रहा है। और दोस्तों नायका के IPO की ग्रे मार्केट के अंदर डिमांड अच्छी है और इसको सब्सक्रिप्शन भी अच्छा मिला है और हमें उम्मीद है कि इस पर लिस्टिंग गेंस हमें अच्छा देखने को मिल सकता है। फिर दोस्तों बात करते हैं Sigachi IPO के ग्रे मार्केट के प्रीमियम की। तो दोस्तों सिगाची का IPO भी बहुत ही फेमस और चर्चा के अंदर चल रहा है क्योंकि इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम सबसे ज्यादा चल रहा है। तो दोस्तों कल जो इसने इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम मैंने आपको बताया था एक सौ चौदह रुपए पर शेयर, और आज की तारीख में जो इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम बढ़कर हो गया है एक सौ पैंतीस रुपए पर शेयर, मतलब एक सौ एक शेयर पर हमें एक सौ पैंतीस रुपए फायदा बता रहा है। तो दोस्तों ये नब्बे शेयर का लॉट है, तो एक सौ पैंतीस इंटू नब्बे करते हैं तो लगभग बारह हजार एक सौ पचास रुपए हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा बता रहा है। दोस्तों इसका ग्रे मार्केट के अंदर डिमांड इसीलिए ज्यादा है क्योंकि ये IPO जो लिस्टेड हो रहा है फेयर वैल्यूएशन पर लिस्टेड हो रहा है, और दोस्तों इसका जो इश्यू साइज है, इसका जो प्राइस बैंड है, मार्केट लॉट है, वो बहुत ही रीजनेबल है और उसके अलावा ये कंपनी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। फिर दोस्तों बात करते हैं SJS Enterprises के IPO के बारे में। तो दोस्तों SJS Enterprises का IPO था, उसका जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम कल की तारीख में चल रहा था चौबीस रुपए पर शेयर, और आज की तारीख में एक रुपया ही बढ़ा है, ज्यादा नहीं बढ़ा है, पच्चीस रुपए पर शेयर आज की तारीख में ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है। तो दोस्तों ये सत्ताईस शेयर का लॉट है, तो पच्चीस इंटू सत्ताईस करते हैं तो लगभग छह सौ पिचहत्तर रुपए में एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा बता रहा है SJS Enterprises के IPO पर। और दोस्तों मुझे SJS Enterprises फाइनेंशियली अच्छी कंपनी नजर आ रही है और मुझे इसमें फ्यूचर भी अच्छा नजर आ रहा है। फिर दोस्तों बात करते हैं पॉलिसी बाजार के IPO के बारे में। तो दोस्तों पॉलिसी बाजार का जो IPO है बहुत ही अवेटेड IPO है और बहुत ही फेमस और चर्चा के अंदर IPO है। दोस्तों कल जो मैंने इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम बताया था जीरो रुपीज पर शेयर, और आज की तारीख में इसका जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम बढ़कर हो गया है एक सौ साठ रुपए पर शेयर, मतलब एक शेयर पर हमें एक सौ साठ रुपए फायदा बता रहा है। तो दोस्तों ये पंद्रह शेयर का लॉट है, तो एक सौ साठ इंटू पंद्रह करते हैं तो लगभग चौबीस सौ रुपए हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा बता रहा है, जो कि पॉलिसी बाजार के IPO को देखते हुए बहुत ही अच्छी बात है। फिर दोस्तों बात करते हैं पेटीएम के IPO के बारे में। पेटीएम का IPO भी बहुत ही अवेटेड और बहुत ही चर्चा के अंदर है। दोस्तों अभी तक पेटीएम के IPO का ग्रे मार्केट के प्रीमियम में कोई अपडेट नहीं आया है, मतलब अभी हम मान के चलते हैं पेटीएम का IPO का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम है अभी जीरो चल रहा है। फिर दोस्तों बात करते हैं फिनो पेमेंट्स बैंक के IPO के बारे में। तो दोस्तों फिनो पेमेंट्स बैंक के IPO का ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी अभी जीरो चल रहा है। इसके ग्रे मार्केट के अंदर अभी तक कोई भी डिमांड नहीं आई है। दोस्तों जब से ही मैंने देखा है फिनो पेमेंट्स बैंक ऐसा अकेला IPO है जिसकी ग्रे मार्केट के अंदर अभी तक कोई भी डिमांड नहीं है। बाकी दोस्तों जो तीन IPO है, फेमस IPO, नायका का IPO, पॉलिसी बाजार का IPO और पेटीएम का IPO, ये मुझे थोड़े ओवर वैल्यूड नजर आ रहे हैं। ये कंपनियां फ्यूचर के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दे सकती है। जो नायका का IPO, दूसरा पॉलिसी बाजार का है और तीसरा पेटीएम का IPO, ये फ्यूचर के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। पर अभी हाल ही की कंडीशन देखें तो इनके फाइनेंशियल बहुत वीक है और उसके अलावा ये ओवर वैल्यूड IPO है। और बाकी दोस्तों बात करें फाइनेंशियली जो मजबूत कंपनियां हैं, एक तो सिगाची कंपनी, उसके अलावा SJS Enterprises, ये दोनों फाइनेंशियली बहुत मजबूत नजर आ रही है। और इसके अलावा Sigachi IPO का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम अच्छा चल रहा है और SJS IPO का ग्रे मार्केट का प्रीमियम थोड़ा कम चल रहा है। और फिर दोस्तों बात करें फिनो पेमेंट्स बैंक का IPO, उसका जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम अभी तक जीरो चल रहा है और 2021 के अंदर Fino payments bank company profit के अंदर आई है और बाकी इसका फ्यूचर में कंपटीशन और भी ज्यादा होने वाला है। तो दोस्तों इन छह IPO के ग्रे मार्केट के प्रीमियम के अपडेट पर हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों ऐसे और भी वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे और दोस्तों हमारे Telegram चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस के अंदर।